हाय दोस्तों, आपका स्वागत है आपके अपने YouTube channel competitive Gurukul में। तो फ्रेंड्स देखिए, आपका ESIC MTS का सेट चल रहा है। आज मैंने सोचा कि आपके लिए मैथ्स के सेट्स को डिस्कशन किया जाए। देखिए, यही हमारे द्वारा, हमारे चैनल के द्वारा बनाया गया ESIC MTS का वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और ये पेड कोर्स में चल रहा है, ठीक है। अगर जो पेड कोर्स नहीं जो ज्वाइन किए हैं उनके लिए फ्री टेस्ट भी है, उसमें भी आप जुड़ सकते हैं, ठीक है। और 145 लोग जुड़े हुए भी हैं। लेकिन एक चीज़ बहुत बुरा लग रहा है कि आप लोग एग्ज़ाम का तैयारी कर रहे हैं लेकिन टेस्ट मात्र 10 से 15 लोग दे रहे हैं। मतलब समझ लीजिए कितने रेशियो है पढ़ने वालों का, ठीक है। पेड कोर्स जो है, पेड कोर्स भी आपका चल रहा है। पेड कोर्स में आपको जो है सौ, मात्र सौ रुपया में आपका टेस्ट प्लस डिस्कशन दोनों करवाया जा रहा है और मेरे द्वारा आपका टेस्ट कंडक्ट करवाया जा रहा है। ये जो टेस्ट आप देख रहे हैं ना, ये मेरे द्वारा कंडक्ट करवाया जा रहा है और इसका डिस्कशन बिल्कुल टेस्ट के तुरंत बाद आपको करवाया जा रहा है, ठीक है। तो अगर आप चाहते हैं, अभी भी आपके पास 20 दिन है, 20 से 25 दिन है, आपका रेगुलर टेस्ट चलेगा, तो आप इस पर जुड़ सकते हैं। और अगर नहीं आपको जुड़ना है तो आपका फ्री टेस्ट भी चल रहा है, उसे तो ज़रूर दीजिए, आप लोग उसे भी नहीं दे रहे हैं। चलिए अब हम लोग डिस्कस करने जा रहे हैं। देख लीजिए आपका यही सबसेट आपके एग्ज़ाम में, आ, आपका टेस्ट में आ रहा है, ठीक है। चलिए मैं क्वेश्चंस को डिस्कस कर देता हूँ। आज मैं सोचा हूँ मैथ्स के कुछ क्वेश्चंस को आपके लिए डिस्कस कर दिया जाए। ओके, मैथ्स के क्वेश्चंस को कुछ डिस्कस कर दिया जाए। देखिए ये सब रीजनिंग जो क्वेश्चंस आपके पूछे आते हैं ESIC MTS में, वो सब क्वेश्चंस मैंने लिया है। टोटल आपका इसी तरह का सेट डेली बेसिस पे आ रहा है, ठीक है। चलिए अब हम लोग डिस्कस करते हैं, क्वेश्चंस की तरफ चलते हैं, ठीक। तो देखिए क्वेश्चन नंबर 51 क्या कह रहा है, सिंपल इंटरेस्ट आपका दिया हुआ है, simple interest on a certain sum is 64/25 of the sum, ठीक है। तो मान लीजिए उस सम को हम लोग क्या मान लेते हैं, प्रिंसिपल को हम लोग एक्स मान लेते हैं। क्या मान लेते हैं, एक्स मान लेते हैं, ठीक है। और क्या कह रहा है, सिंपल इंटरेस्ट जो है ना, एस आई जो है उस प्रिंसिपल का जो है, उस प्रिंसिपल का कितना है, 64/25 है। मतलब एक्स जो हो गया सिंपल इंटरेस्ट कितना हो गया, 64/25 एक्स हो गया, ठीक है, ये हो गया, ठीक है। आप इसे नोट डाउन करते रहिएगा, मैं इरेज भी कर दूंगा। आपसे क्या पूछा है, find the time if both time and rate percent are numerically क्या है, इक्वल है। देखिए सिंपल इंटरेस्ट किसी सम ऑफ मनी का दे दिया कितना है, उसके प्रिंसिपल का, उसका जो मूलधन होता है उसका 64/25 है। तो मूलधन मैंने प्रिंसिपल मान लिया एक्स, उसका 64/25 क्या हो गया आपका सिंपल इंटरेस्ट हो गया, ठीक है। और आपसे क्या कह रहा है, रेट और टाइम जो है, रेट एंड टाइम आपस में क्या है, इक्वल है। मान ले, मान लेते हैं रेट और टाइम को हम लोग आर मान लेते हैं, ठीक है। क्या मान लिए, आर। मैं इसे इरेज कर रहा हूँ, ठीक है।
तो सिंपल इंटरेस्ट का आप फॉर्मूला जानते हैं, सिंपल इंटरेस्ट का फॉर्मूला क्या होता है, पी गुने आर गुने टी बाई हंड्रेड होता है, ठीक है, होता है ना। अब अगर बात करें तो सिंपल इंटरेस्ट आप कितने माने थे, सिक्सटी फोर बाई ट्वेंटी फाइव कितना माने थे, एक्स माने थे, ठीक है, इक्वल्स टू ये सिंपल इंटरेस्ट हो गया, पी क्या माने थे, प्रिंसिपल हम लोग एक्स माने थे, इनटू रेट और टाइम इक्वल है तो रेट को भी आर लिखते हैं और टाइम को भी आर लिख देते हैं, ठीक है, और बाई हंड्रेड, ठीक है। पच्चीस से अगर काटेंगे कितने बार में जाएगा, चार बार में जाएगा, ठीक है। एक्स से क्या हो गया, एक्स कट गया, अब क्या बचा आगे, अब बचा आपका सिक्स, अब बचा क्या, सिक्सटी फोर इंटू फोर बराबर क्या बचा, आर इंटू आर, मतलब आर का स्क्वायर बचा, ठीक है। तो रे, रेट कितना, आर कितना आ गया आपका, आ गया under root sixty four into four, ठीक है, कितना आ गया सिक्सटी फोर इंटू फोर। जिसे सॉल्व करेंगे तो आपका कितना आ जाएगा, इसे सॉल्व करेंगे तो आपका आ जाएगा सोलह आ जाएगा, ठीक है। तो यही आपका क्या हो गया, रेट भी आपका सोलह हो गया और समय भी आपका सोलह हो गया। तो आपसे पूछा क्या था, आपसे पूछ रहा था टाइम पूछ रहा था, तो टाइम क्या हो जाएगा, option number D is the right answer हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट चलते हैं, अगला क्वेश्चन आपका है, कह रहा है कि simple interest for a sum of rupees three thousand eight hundred is two years, ठीक है, क्या कह रहा है, simple interest for a sum of rupees three अड़तीस सौ in two years is rupees forty five more than the simple interest for rupees तैंतीस सौ फॉर द सेम ड्यूरेशन। देखिए थर्टी एट हंड्रेड का जो सिंपल इंटरेस्ट है दो साल का और जो थर्टी थ्री हंड्रेड का सिंपल इंटरेस्ट है दो साल का, उनके बीच में अंतर कितना है, पैंतालीस रुपये का। तो सबसे पहले हम लोग देखते हैं प्रिंसिपल में कितना का अंतर है। प्रिंसिपल का अगर बात करें, प्रिंसिपल में कितना का अंतर है, तो अड़तीस सौ माइनस तैंतीस सौ, ठीक है, कितना का अंतर है, पाँच सौ का अंतर है। इसको माइनस करेंगे कितना आ गया, पाँच सौ। और यही पाँच सौ पे कितना इंटरेस्ट आ रहा है, मतलब यही पाँच सौ पे सिंपल सिंपल इंटरेस्ट का फॉर्मूला क्या होता है, सिंपल इंटरेस्ट आपको पता है होता है इक्वल्स टू क्या होता है, पी गुने आर गुने टी बाई हंड्रेड, ठीक है। और यही सिंपल इंटरेस्ट आपको क्या है, फोर्टी फाइव दे दिया है, ठीक है, फोर्टी फाइव हो गया। प्रिंसिपल कितना अभी हम लोग माइनस करके निकाले थे, पाँच सौ आ गया, ठीक है। रेट आपको निकालना है आर, ठीक है। टाइम आपका कितना है, दो साल है, दो, और बटा क्या कर देंगे, सौ कर देंगे, ठीक है। जीरो से जीरो, जीरो जीरो काट दिए, पाँच नवा पैंतालीस हो गया, और क्या हो गया, तो टू आर बराबर कितना आ गया, टू आर बराबर हो गया पैंतालीस, ठीक है, पैंतालीस नहीं सॉरी पाँच हो गया, आप इसे काट के देख लीजिएगा, टू आर बराबर पाँच आएगा, टू आर बराबर, थोड़ा लिखने में प्रॉब्लम हो रहा है इसलिए सॉरी नौ आएगा, थोड़ा लिखने में प्रॉब्लम हो रहा है तो आप उसे देख सकते हैं। तो रे, रेट बराबर क्या आ गया आपका, फोर पॉइंट फाइव आ गया, ठीक है, कितना आ गया, four point five. Option number A is the right answer. Process देखिएगा, ठीक है ना, कल पैड मैं मंगवा रहा हूँ, ठीक है। पैड के बाद आपको मैथ्स का क्वेश्चन मैं और अच्छे तरीके से बताऊंगा, ठीक है। आ, फिर और अच्छे समझ, अच्छे तरह से मैं आपको लिख के दिखा पाऊंगा, ठीक है। A watch costing rupees one thousand has been sold for rupees fourteen thousand fifty, the percentage of profit was. देखिए एक वॉच एक घड़ी है जिसको एक हज़ार का घड़ी है, उसको बेचा जाता है चौदह सौ पचास में, ठीक है। मतलब कॉस्ट प्राइस आपका कितना है, एक हज़ार है, ठीक है, एक हज़ार कॉस्ट प्राइस है। सेलिंग प्राइस कितना है आपका, चौदह सौ पचास है, ठीक है। तो प्रॉफ-, प्रॉफिट कितना हो गया फ्रेंड्स, प्रॉफिट क्या होता है, सेलिंग प्राइस में से कॉस्ट प्राइस को घटाते हैं, कितना प्रॉफिट हो गया, साढ़े चार सौ रुपया प्रॉफिट हो गया। आपसे पूछ क्या रहा है, आपसे पूछ रहा है प्रॉफिट परसेंट पूछ रहा है। तो प्रॉफिट परसेंट क्या होता है, प्रॉफिट परसेंट क्या होता है, प्रॉफिट परसेंट क्या होता है, साढ़े चार सौ आपका प्रॉफिट है। प्रॉफिट हमेशा किससे निकलता है, प्रॉफिट हो या लॉस हो हमेशा क्रय मूल्य पर निकलता है। तो क्रय मूल्य मतलब कॉस्ट प्राइस पर निकलता है, हज़ार गुने सौ। इसे सॉल्व करेंगे, शून्य से शून्य, शून्य से शून्य, शून्य शून्य कट गया, एक और शून्य कट गया, तो अब कितना आ गया प्रॉफिट परसेंट, आपका प्रॉफिट परसेंट हो गया पैंतालीस परसेंट। पैंतालीस परसेंट आपका क्या हो गया, राइट आंसर हो गया। That is option number B आपका सही उत्तर हो गया। चलिए नेक्स्ट चलते हैं। क्या कह रहा है, Shweta sells a washing machine for rupees eight thousand, she loses fifty five percent in bargain, ठीक है। What was the price at which she she bought. देखिए श्वेता है ना, आठ हज़ार में किसी वॉशिंग मशीन को क्या करती है, बेचती है, तो उसको पचपन परसेंट का लॉस होता है। मतलब सौ में से अगर पचपन को घटाएंगे, पचपन परसेंट को घटाएंगे तो कितना परसेंट बचा, पैंतालीस परसेंट। यही पैंतालीस परसेंट का मान दे दिया है आपको कितना, आठ हज़ार दे दिया है, ठीक है। यही पैंतालीस परसेंट का मान दे दिया आठ हज़ार, तो लिखेंगे पैंतालीस परसेंट बराबर कितना हो गया, एट थाउजेंड हो गया, ठीक है। कितना हो गया, आठ हज़ार। तो एक परसेंट निकालेंगे, कितना हो जाएगा, आठ हज़ार बाई फोर्टी फाइव, फोर्टी फाइव। आपको निकालना क्या है, पूरा कितना दाम था, तो गुने सौ कर देंगे। जब इसे सॉल्व कीजिएगा तो आपका कितना आएगा, one seven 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 dot seven seven आ जाएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट चलते हैं अगले क्वेश्चन पे। फिफ्टी फाइव नंबर क्वेश्चन क्या रहा है कि लहरी बाउट एन आर्टिकल। लहरी क्या करता है, आर्टिकल खरीदता है तीन हज़ार आठ सौ चौवालीस में, और क्या होता है उसमें डिफेक्ट के कारण उसमें और पैसा एक सौ छप्पन रुपया लगाता है, ठीक है। कितना लगाता है, एक सौ छप्पन रुपया और लगाता है उसके रिपेयर पे, ठीक है, उसके रिपेयर पे लगाता है। तो अगर कुल कॉस्ट प्राइस बात करें तो कुल उसका कॉस्ट प्राइस कितना हो गया, अड़तीस सौ चवालीस, अड़तीस सौ चवालीस प्लस कितना हो गया, प्लस एक सौ छप्पन, एक सौ छप्पन, मतलब कुल मिला के अगर बात करें तो कितना हो गया इसका कॉस्ट प्राइस, चार हज़ार में वो सामान को क्या किया, मान लीजिए उसका कॉस्ट प्राइस पड़ा, ठीक है, और उसको बेचता कितना में, बेचता है सैंतीस सौ में, कितना बेच देता है, सैंतीस सौ। तो आपको लॉस दिख रहा है, मतलब मैं कोई सामान अगर चार हज़ार में खरीद रहा हूँ और थ्री थाउजेंड सेवन हंड्रेड में बेच रहा हूँ, तो लॉस कितना का हो गया, लॉस आपका तीन सौ का हो गया। कितना का, थ्री हंड्रेड का लॉस हो गया। अभी मैंने बताया था कि लॉस हो चाहे प्रॉफिट हो, आपके किससे निकलता है, क्रय मूल्य पे निकलता है, मीन्स कॉस्ट प्राइस पे निकलता है। तो यहाँ पे क्या लिखेंगे, थ्री एट फोर फोर रखेंगे और गुने सौ, सॉरी थ्री एट फोर फोर नहीं रखेंगे, आपको लगा कितना, टोटल कितना लग गया। जैसे आपका यहाँ पे साढ़े चार सौ आया आपका, सॉरी आपका जैसे सीपी यहाँ कितना आया था, सीपी आया था आपका कॉस्ट प्राइस टोटल पड़ा था चार हज़ार, ठीक है, चार हज़ार पड़ा था, ठीक है। और आपका सेलिंग प्राइस सेल कितना में कर रहे हैं आप, सेल कर रहे हैं सैंतीस सौ में, तो लॉस आपका कितना आया था, लॉस आया था आपका थ्री हंड्रेड आया था। कॉस्ट प्राइस कितना है, चार हज़ार पे, ठीक है, चार हज़ार और गुने सौ, इसे सॉल्व कर लेंगे, ठीक है। शून्य से शून्य, शून्य से शून्य कट गया, एक और शून्य कट गया, तो चार सत्ते अट्ठाईस, चार पच्चीस बीस, सेवन पॉइंट फाइव परसेंट। तो आपका option number A is the right answer. चलिए नेक्स्ट चलते हैं। देखिए फ्रेंड्स, इस तरह के क्वेश्चंस हम लोग सेट कर रहे हैं जो कि एकदम वेरी इंपॉर्टेंट है। अगर आप चाह, आप सबसे पहले अगर टेस्ट में नहीं ज्वाइन करना चाहते पेड कोर्स में, तो कम से कम फ्री का जो टेस्ट आ रहा है आपके Teachmint पर उसको जरूर दीजिए। और आप मुझसे क्वेश्चन पूछ भी सकते हैं, ठीक है, व्हाट्सएप भी कर सकते हैं। और अगर चाहते हैं कि जुड़ना, कि और अच्छे से तैयारी, तैयारी स्टार्ट हो, तो आप क्या कीजिए, पेड कोर्स ज्वाइन कर लीजिए, जो कि मात्र सौ रुपये में आपका पेड कोर्स है, ठीक है। चलिए छप्पन नंबर क्वेश्चन पे चलते हैं। एक item is sold at rupees four hundred fifteen, चार सौ पंद्रह में एक आइटम को बेचते हैं जिस पर discount of seventy percent on in marks price, ठीक है। क्या कह रहा है, चार सौ पंद्रह में किसी सामान को क्या करते हैं, बेचते हैं जिस पर उसको डिस्काउंट कितना मिलता है, सत्रह परसेंट डिस्काउंट मिलता है। मान लीजिए किसी का मार्क प्राइस एक्स है, उस पर सत्रह परसेंट डिस्काउंट मिला, तो मतलब कितना बेचे, सत्रह परसेंट का डिस्काउंट मतलब होता है ना, सौ में सत्रह घटा देंगे, ठीक है, सौ में सत्रह घटाएंगे और बटा सौ करेंगे, ठीक है, तो सौ में सत्रह घटाएंगे कितना हो गया, eighty three, eighty three by hundred, ठीक है। और कितना में बेच रहा है, चार सौ पंद्रह में, चार सौ पंद्रह, ठीक है। अब इसे सॉल्व कीजिएगा तो कितना बार में, ये पाँच बार में कट जाएगा। आपका एक्स कितना आ गया, एक्स आ गया आपका पाँच सौ आ गया, ठीक है। अभी थोड़ा सा लिखने में प्रॉब्लम हो रहा है इसलिए आपको सही से दिख नहीं रहा है, ठीक है, लेकिन मैं जो समझा रहा हूँ उसे समझिए। अब देखिए अब अगला क्या पूछ रहा है, what is single discount equivalent to discount series of twelve percent and fifteen percent. Single discount पूछ रहा है तो इसका एक फॉर्मूला होता है X plus Y plus X into Y by hundred, ठीक है। अब एक एक्स है आपका बारह परसेंट और फिफ्टीन दूसरा आ, वाई हो गया फिफ्टीन परसेंट, तो इसी फॉर्मूले में बैठा देते हैं हम लोग। तो माइनस करें ना तो माइनस बारह परसेंट हो जाएगा क्योंकि डिस्काउंट मिल रहा है, माइनस पंद्रह, ठीक है, और माइनस माइनस क्या होता है, प्लस हो जाता है, तो प्लस बारह गुने पंद्रह, ठीक है, बटा सौ, तो क्या हो गया, माइनस माइनस प्लस हो गया तो माइनस सत्ताईस प्लस इसको पंद्रह गुने तीस, तीस और एक सौ अस्सी मतलब <coughs> वन पॉइंट एट जीरो। अब इसे घटाएंगे कितना आ जाएगा, सॉरी यहाँ सत्ताईस है, सत्ताईस, इसे घटाएंगे तो कितना आ जाएगा, पच्चीस पॉइंट टू आ जाएगा। तो option number D is the right answer. तो देखिए फ्रेंड्स, इस तरह से क्वेश्चन बताना, आगे बहुत सारे क्वेश्चन बताने हैं, तो डिस्कशन क्लास जो चल रहा है उसमें मैं बताऊंगा। मैं जो यूट्यूब पे डालने के लिए वीडियो बनाया था कि आप लोग जो हमारे साथ यूट्यूब पे जुड़े हुए हैं उनको भी कुछ क्वेश्चंस का लाभ मिल सके। तो उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे चैनल COMPETITIVE GURUKUL को सब्सक्राइब कर लीजिए, और अगर हम आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए। धन्यवाद।